सतगुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, सतगुरु माता जी की असीम कृपा से दासी आप जी के चरणों में ये विचार रखने जा रही है। ये विचार हैं कि हम जितना जितना सिमरन करते हैं, इस निरंकार सतगुरु पर भरोसा रखते हैं, उतना उतना ही हम मुसीबतों से दूर चले जाते हैं। sampuran hardev vani में भी सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, इधर उधर क्यों भटके मन तू, झूठे सुख की आस में, रख भरोसा इस मालिक का, सुमिरन कर हर श्वास में। हाँ संगत जी, जितना हम सिमरन करेंगे, हर श्वास में सिमरन करेंगे, उतनी ही जो भी ये मुसीबत होती है, विपदा होती है, वो दूर चली जाती है। वो इंसान के पास मुसीबत ठहर ही नहीं सकती। लेकिन हमारा पूर्ण विश्वास अपने सतगुरु निरंकार पर होना चाहिए, ऐसा हमें इन विचारों द्वारा भी समझाया गया है। और जैसे आप सभी को पता ही है कि कोविड नाइन्टीन का ये दौर चल रहा है, तो इसमें भी हमने बिल्कुल भी घबराना नहीं है, प्रिकॉशंस रखनी है। जो ऐसा हमें सतगुरु माता जी ने 24 अप्रैल को भी समझाया है, हमने सतगुरु के आदेश उपदेश को मानना है। सतगुरु माता जी ने हमें समझाया है कि हमने कोई ज़रूरी काम हो तभी घर से बाहर जाना है, वरना हमने घर के अंदर ही रहना है, अपने आप को सेफ रखना है, मास्क लगाना है, और भी जो जो प्रिकॉशंस हैं उनको हमने अमल में लाना है, हमने अपनी सेफ्टी करनी है। देखो सतगुरु माता जी कितने दयालु हैं। बुराड़ी जो ग्राउंड है, हमारा समागम ग्राउंड है, उसमें 1000 बेडों का कोविड नाइन्टीन सेंटर बनाया है। सतगुरु माता जी कितने दयालु हैं, मानवता की भलाई के लिए दिन रात ये कितने उपकार कर रहे हैं। हम सतगुरु के एहसानों का कर्जा नहीं चुका सकते। हाँ संगत जी, दासी विचार रख रही है, ये विचार आप जी परवान करना, अगर कोई गलती हो जाए तो दासी को क्षमा करना। कहते हैं युगों युगों से ऋषि मुनियों, पीरों पैगंबरों ने, यहाँ तक कि वेद आदि सत्य शास्त्रों ने भी अपने भक्तों को जीने के, भक्ति के कई आसान रास्ते दिखाए। कई बार ये रास्ते काफ़ी कठिन भी रहे, लेकिन nirankari mission की सोच हमेशा सहज बनी रही। सरलता और विनम्रता को ही महत्वपूर्ण स्थान दिया। इन्हीं भावों के कारण कठिन से कठिन समय भी आसानी से निकल गया। युग पुरुष शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी के हाथों में जब सत्य को, ज्ञान को उजागर करने की बागडोर आई, तब बहुत ही विपरीत समय था। लोग सच्चाई की इस आवाज़ को सुनना ही नहीं चाहते थे।
इतना ही नहीं, इस आवाज़ को दबाने के लिए अनेकों उलझने भी पैदा की। ऐसे विपरीत हालातों में शहंशाह जी ने सहनशीलता, प्यार और हिम्मत से इस आवाज़ को लाखों कानों में डालने में सफलता प्राप्त की। यदि कोई आंधी में जलते हुए दीपक के साथ ही अन्य दीपक जलाने में भी सफल हो जाए तो दुनिया उसे नमस्कार करती है। कुछ ऐसा ही प्रसंग यहाँ पर भी प्रस्तुत है। यह उस समय की बात है जब लोग ठीक से nirankari mission को नहीं जानते थे। कुछ लोग जो मिशन के खिलाफ थे, निंदा, वैर आदि भावों से चारों ओर नफरत की आग लगा रहे थे। वार्षिक समागम के दिन पास आते जा रहे थे और समागम की शोभा यात्रा चांदनी चौक के मेन बाजार से निकलकर रामलीला ग्राउंड तक पहुंचनी थी। चांदनी चौक की दुकानों और घरों की छतों पर कुछ विरोधी प्रवृत्ति वाले लोग सोडे की बोतलें और पत्थर लेकर बैठे थे। उन्होंने शोभा यात्रा में गड़बड़ी करने का पूरा मन बना लिया था। इस बात का जब पता प्रबंधक महात्माओं को पता चला तो उन्होंने शहंशाह जी से शोभा यात्रा के रास्ते को बदलने के लिए प्रार्थना की, परंतु बाबा जी को यह परिवर्तन मंजूर नहीं था। उस आखिरी समय में रास्ता बदलना आसान नहीं था। जब युग पुरुष बाबा अवतार सिंह जी की पालकी चांदनी चौक बाजार से निकली तो उन्होंने अपनी नज़र ऊपर उठाई और दोनों हाथ जोड़कर मुस्कुराकर सबको नमस्कार कर दी। शहंशाह जी की आंखों में मानवता का अपार प्यार और अलौकिक सत्कार देखकर सब लोगों के हाथ भी सत्कार के लिए जुड़ गए। जो हाथ बोतलें और पत्थर उठाने वाले थे, प्रेम के वश होकर वही हाथ जुड़ गए। इनके चेहरों पर पश्चाताप के भाव दिखाई दे रहे थे और अपने आप को वो जैसे शर्मसार हो रहे थे। उनके मनों के भाव बदल चुके थे। घृणा वैर के भावों की जगह प्यार, सत्कार और पॉजिटिव थिंकिंग आ चुकी थी। अच्छी सोच आ गई थी। शहंशाह जी के दर्शन करके उनका मन यह मानने को विवश हो गया कि इनके चेहरे पर ऐसी एक रूहानी शक्ति है जो हमें अपनी ओर खींचती जा रही है। इस तरह शहंशाह बाबा अवतार सिंह जी महाराज की अपार कृपा से शोभा यात्रा अमन शांति से आगे बढ़ती चली गई। इनकी विशालता और विनम्रता के कारण यह मिशन आगे से आगे बढ़ता चला गया। शहंशाह जी अपने विचारों में अक्सर कहा करते थे, महापुरुषों, संत जनों, जब भी कोई रास्ता ना मिले और चारों ओर से मुसीबतों से घिर जाओ तो उस समय इस निरंकार का सिमरन किया करो। ये निरंकार तुम्हारी रक्षा करेगा।
सन 1970 की बात है, प्रसिद्ध निरंकारी प्रचारक महात्मा कृष्ण लाल जौहर जी ने कार खरीदी। अभी चलाने चलानी सीखी भी नहीं थी कि ऋषि कमल जी ने कहा, जौहर साहब आज हम सत्संग में कार पर चलते हैं। इससे पहले तो वो स्कूटर पर ही जाते थे। तिलक नगर में सत्संग करने जाना था। जौहर जी ने कहा, महात्मा जी मुझे अभी कार चलानी ठीक से नहीं आती है, हम स्कूटर पर ही चलते हैं। तो महात्मा कमल जी ने कहा, घबराते क्यों हो, मैं हूं ना साथ में, चलो कार निकालो। जौहर जी ने मन में सोचा कि कमल जी चलो जैसा आप कह रहे हो आपकी बात मान लेते हैं। उन्होंने महात्मा कमल जी की बात मानकर कार निकाली और तिलक नगर सत्संग में जाने के लिए निकल पड़े। महात्मा जौहर जी को अनुभव तो स्कूटर का था, जो छोटे छोटे रास्तों से गलियों में से टेढ़ा मेढ़ा करके निकाल लेते थे। वो भूल गए थे कि यह कार है, ऐसे नहीं चलाई जा सकती। उन्होंने स्कूटर की तरह ही दाएं बाएं करके जब कार चलाई तो एक ऑटो वाला जो पीछे से आ रहा था बड़े गुस्से में इनसे आगे निकला और आगे जाकर इनका रास्ता रोक लिया। इस पर महात्मा जौहर जी डर गए। वो जो ऑटो वाला आदमी था बड़े गुस्से में था और बड़े गुस्से में वो आ, वो आदमी अपने ऑटो से उतरकर बाहर आया, लोहे का डंडा उठाकर उनकी तरफ बढ़ा। महात्मा जौहर जी ने महात्मा कमल जी को कहा, महात्मा कमल जी यह तो आदमी बड़ा ही गुस्से में है और लोहे का डंडा भी इसके हाथ में है, अब हम भाग भी नहीं सकते, क्या करें। महात्मा कमल जी ने कहा, आप स्टेयरिंग छोड़ दो, हाथ जोड़कर सिमरन करो। ये दोनों हाथ वे दोनों हाथ जोड़कर सिमरन करने लगे। जब उसने देखा कि दोनों पहले से ही हाथ जोड़कर बैठे हैं, अब इन्हें मैं क्या कहूँ, तो वो ऑटो वाला भी हाथ जोड़कर बिना कुछ कहे वहीं से वापस लौट गया। दोनों ने आपस में बात की कि आज तो हमें विनम्रता, प्रेम और सुमरन ने बचा लिया। जब मजबूरी और भय के कारण किया गया सिमरन हमें इतनी बड़ी मुश्किल परिस्थिति से बचा सकता है, तो यही सिमरन और विनम्रता यदि श्रद्धा भाव, दिली आस्था और लगन से होगा तो उसका कितना सुंदर प्रभाव हमारे जीवन पर होगा, इसका अंदाज़ा सहज ही लगाया जा सकता है। आज भी जब हम विचारें सुनते हैं तो पाते हैं कि ज़्यादातर विचारें विशालता, विनम्रता, सहनशीलता, सिमरन के भाव से भरपूर होती हैं। अगर हम इन भावों को अपने जीवन में धारण कर लेंगे तो यकीनन ही हमारी ज़िंदगी में हमें सफलता ही मिलती चली जाएगी। चाहे कितनी भी बड़ी से बड़ी कोई मुसीबत आ जाए तो उससे भी हम बिल्कुल नहीं घबराएंगे।
जिस तरह भी सतगुरु के आदेश उपदेश हमें मिल रहे हैं, हमने इन आदेश उपदेशों को मानते चले जाना है। थोड़े दिन पहले दासी ने सुना था कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा, अब संगतें भी शुरू हो जाएंगी, लेकिन अब माता जी का, सतगुरु माता जी का आदेश आया है कि अभी आपने प्रिकॉशंस रखनी है। कोविड नाइन्टीन का दौर चल रहा है और आप सावधानियां पूरी रखनी है, अपने घर में ही रहना है। और इसी तरह ज्ञान चर्चा, ज्ञान गोष्ठी जो है हमने जूम ऐप के थ्रू ही घर बैठे ही करनी है। सतगुरु माता जी का जैसा भी आदेश आए हमने तो आदेश को मानते चले जाना है। और हमें जैसे समझाया गया है कि हमने इस ऐसे समय में सिमरन का सहारा लेना है, चरणामृत पीना है और ज़्यादा से ज़्यादा हमने अपनी सत्संग की डोज को बढ़ा देना है, ज़्यादा से ज़्यादा हमने सत्संग करनी है और सारे ही संसार के लिए सतगुरु निरंकार के आगे अरदास करनी है कि सच्चे पातशाह सभी के घरों में खुशियां देना, सभी तन मन धन से स्वस्थ होकर सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं। ऐसा दासी सभी के लिए अरदास कर रही है। सच्चे पातशाह सभी को खुशियां देना, किसी को भी कोई कमी ना देना, खुशी इतनी देना कि कमी ना देना, सारे सुख दुनिया दे पा दो साडी झोली विच, फिर भी मिलाई रखना संतां दी टोली विच। हाँ संगत जी, सिमरन पर ही सतगुरु बाबा जी ने भी हमें समझाया है कि हे मन, तू झूठे सुख की आस में इधर उधर क्यों भटक रहा है, तू क्यों घबरा रहा है, तू इस निरंकार पर भरोसा रख, इस दातार पर भरोसा रख, हर श्वास में इसका सिमरन कर, अडोलता को प्राप्त होगा। ऐ मन सिमरन करने से, सिमरन करने से तेरा मन कभी भी नहीं डोलेगा, अडोल हो जाएगा। ईश्वर की कृपा बरसेगी ऐ मन धीरज धरने से। जितना जितना हम धैर्य रखेंगे, ये मन धीरज रखेगा, उतनी उतनी ईश्वर की कृपा बरसेगी। तू ही तू ही निरंकार किए जा, संयम को ना खोना तू, इसी एक पर कायम हो जा, कभी ना विचलित हो विचलित होना तू। हमारा इतना दृढ़ विश्वास इस सतगुरु निरंकार पर हो कि जैसे भी हालात हो, जैसी भी परिस्थिति हो, रहे एक सी मनोस्थिति, हमने बिल्कुल भी घबराना नहीं है। हमारे ऊपर इतनी बड़ी शक्ति है, इस शक्ति से ऊपर तो कुछ है ही नहीं। अंग संग रहने वाले रब का ही लेना आधार है। ये अंग संग, ये निरंकार हमारे हर समय हमारे साथ है, अंग संग है। ये चौबीस घंटे हमें देख रहा है, हमारे हर कर्म को देख रहा है, हमारी हर प्रकार से रक्षा कर रहा है। अंदरों बाहरों इको होइए ताए रब परवान करे, कहे अवतारे भोले भाई बंदे ਨੂੰ ਪ੍ਰਵਾਨ करे। साध संगत जी, ये भोले भाई कहे अवतारे भोले भाई बंदे दा कल्याण करे। साध संगत जी, ये भोले भा, भाव रीझे रघुराई, भोले भाले भक्तों पर ही रीझता है। हम अंदर बाहर से अगर बिल्कुल साफ दिल के हैं, अगर हमारा दिल बिल्कुल स्वच्छ है, तो इस सतगुरु निरंकार हमेशा हमारी रक्षा करेगा। कहे हरदेव यही तो जग में तेरा राखनहार है। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कहा है, यही निरंकार तो राखनहार है, यही रक्षा करने वाला है। इससे ऊपर नहीं विचार, जाके मन वस्या निरंकार। जिसके मन में ये निरंकार बस गया है, फिर तो और कुछ मांगने की ज़रूरत ही नहीं है। इससे ऊपर तो है ही नहीं कुछ भी, इस निरंकार से ऊपर कुछ नहीं है। यही सबसे बड़ी परम सत्ता है। इसके साथ हमें सतगुरु माता जी ने जोड़ा है। हम तो सतगुरु के बहुत ही धन्यवादी हैं, शुक्रगुजार हैं कि सच्चे पातशाह आप जी ने हमें बख्शा, हमें चरणों से लगाया, ये निरंकार दिखाया, इस निरंकार के साथ जोड़ा, सेवा सिमरन सत्संग की हमें जाच सिखा रहे हो। किस तरह हमने सेवा सिमरन सत्संग करना है। देश काल ते समय मुताबिक सतगुरु जिवें चलांदा है, हुक्म एदा सिर मत्थे धर के गुरसिख चलदा जांदा है। संगत जी, सही मायनों में वही पक्का गुरसिख होता है जो देश काल और समय के मुताबिक चलता जाता है। जिस तरह भी सतगुरु चलाता है उसी तरह चलता जाता है। तो कहते हैं कि वही मुक्ति का हकदार भी वही होता है और वही खुशियों का भागीदार भी होता है। ऐसे ही हमने इन बातों को कर्म रूप में भी ढालना है। अगर हम कर्म रूप में ढालेंगे तभी बात बनेगी, बातों से बात नहीं बनेगी। अगर बातों से बात बनती तो सतगुरु को फिर कहना ही ना पड़ता कि कर्म करो। इसलिए हमें सतगुरु बार बार यही समझा रहे हैं कि हमने इन बातों को अमल रूप में लाएंगे तभी हमारा जीवन सफल होगा, तभी हम सेवा सिमरन सत्संग के हकदार होंगे। सेवा सिमरन सत्संग के बिन भक्ति सदा अधूरी है। इन तीनों के संगम से ही भक्ति होती पूरी है। जब सेवा सिमरन और सत्संग तीनों चीज़ें होती हैं तभी भक्ति पूरी होती है। सतगुरु माता जी आप जी इसी तरह अपना मेहर भरा हाथ रखना हर एक जीव के ऊपर। दासी सबके भले की कामना करती है और दासी यही अरदास करती है, सच्चे पातशाह जो भी बोल बोले गए हैं ये आप जी की कृपा से ही बोले गए हैं, आप जी ने ही बुलवाए हैं, दासी में तो कोई हिम्मत नहीं है। तो महापुरुषों, अगर दासी के मुख से कोई शब्द सही ना बोला गया हो तो दासी क्षमा प्रार्थी है और दासी सिमरन कराएगी। सभी मिलकर सिमरन में साथ देना जी। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राज माता गुरु बचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.